हरे कृष्णा। तो श्रीमद् भागवतम पुराण के प्रथम अध्याय के प्रथम स्कंद के द्वितीय अध्याय का तीसरा श्लोक है। और नैमिषारण्य में श्री सूत गोस्वामी अपने गुरुदेव को प्रणाम कर रहे हैं, क्योंकि जिनकी कृपा से उन्हें इस भागवत का ज्ञान हुआ है और आगे पूरी भागवत सूत गोस्वामी सौनक के प्रश्न के माध्यम से प्रस्तुत करने वाले हैं। आपको पता है सूत गोस्वामी के पिता का नाम था रोमहर्षण सूत और इनका नाम है उग्रश्रवा सूत। सूत मैंने बताया था एक टाइटल है, कोई व्यक्ति का नाम नहीं है। जैसे व्यास आप समझते हैं कोई व्यक्ति का नाम है? नहीं, व्यास क्या है? एक टाइटल है। व्यास उसे कहते हैं जो वेदों का विस्तार करे। शुरू शुरू में एक ही वेद था, कौन सा? ऋग्वेद। फिर उसको तीन भागों में किए। व्यास का अर्थ है जो वेदों का विस्तार करे, और जिन्होंने इस वेद का विस्तार किया उनका नाम क्या है? कृष्ण द्वैपायन व्यास, पाराशर नंदन सत्यवती पुत्र कृष्ण द्वैपायन व्यास। तो व्यास जो है यह व्यक्ति का नाम नहीं है बल्कि टाइटल का सूचक है। उसी तरह से सूत जो है यह कोई व्यक्ति का नाम नहीं है, टाइटल है। व्यक्ति का नाम उग्रश्रवा सूत है। अब ये जो उग्रश्रवा सूत हैं, नैमिषारण्य में ये अट्ठासी हजार ऋषि जुटे हुए थे और अट्ठासी हजार ऋषियों ने अपने में से एक अपना हेड चुन लिया, अपना एक प्रतिनिधि चुन लिया। उनका नाम क्या था? सौनक ऋषि। क्यों चुना उनको? क्योंकि वो बहुत अनुभवी थे, उम्र में भी बड़े थे, ज्ञानी थे। तो गुरु अगर बोलता है सब अट्ठासी हजार लोग का हाथ उठाए, मेरा एक प्रश्न है, मेरा एक प्रश्न है, तब तो सबका उत्तर देना कठिन हो जाएगा ना। तो उन्होंने क्या किया कि मेरी तरफ से यही सब क्वेश्चन पूछेंगे। आप समझते हैं मेरी बात? जैसे एक प्रवक्ता होता है ना, सरकार हर जगह जवाब नहीं देती जनता को, सरकार का एक प्रवक्ता होता है, स्पोक्समैन होता है, वो सरकार की ओर से सबको जवाब देता है। उसी प्रकार से यह परंपरा है, I have a question, I have a question हर कोई नहीं कर सकता है, है ना। <laughs> तो जहाँ पर गंभीर बात होती है, गंभीर लोग जुटते हैं, गंभीर विषयों पर चर्चा होती है, तो यही सिस्टम होना चाहिए। कई बार रिपोर्टर पूछते हैं ना कि हम देश की ओर से पूछ रहे हैं आपसे, ऐसा पूछता है, जनता जानना चाहती है, लगता है पूरी जनता का प्रतिनिधि वही है। और सही बात है, मीडिया वाले जनता के प्रतिनिधि होते हैं, वो जनता की ओर से ही प्रश्न पूछते हैं कई बार। तो सौनक आदि ऋषियों की ओर से, अट्ठासी हजार ऋषियों की ओर से सौनक ऋषि प्रश्न पूछेंगे आगे। ऑलरेडी पूछ चुके हैं पहले अध्याय में, छह प्रश्न पूछे हैं और उन्हीं छह प्रश्नों पर के पिलर पर यह पूरी भागवत टिकी हुई है। छह प्रश्न क्या हैं वो आपको जानना चाहिए। अब उनके डिटेल में हम आज नहीं जाएंगे, नहीं तो आज का कथा भाग बचे रह जाएगा पूरा। तो सूत गोस्वामी जब उत्तर देना शुरू करते हैं उसके पहले उन्होंने अपने गुरु को प्रणाम किया है।
और वैसे भागवत का जो मूल वक्ता है वह सुखदेव गोस्वामी हैं, जिन्होंने परीक्षित महाराज को हस्तिनापुर में गंगा के तट पर उनकी मृत्यु से सात दिन पहले कथा सुनाई थी। और व्यासदेव ने इस भागवत को अपने गुरु देवर्षि नारद की कृपा से रचना किया था। कब किया था? जब वे अपने आध्यात्मिक जीवन के परिपक्व अवस्था में थे। इसके पहले काफ़ी सारा पुराण लिख चुके थे, वेदों को लिख चुके थे, उपनिषद लिख चुके थे, लेकिन उन्हें स्वयं में शांति नहीं मिलती थी, उनका मन संतुष्ट नहीं था। तो उन्होंने एक बार देवर्षि नारद बद्रिका आश्रम में गोदा आश्रम में पहुँचे इनके व्यासदेव की कुटिया में, तो देखा कि व्यासदेव बहुत खिन्न है, प्रसन्न नहीं है मन से। तो पूछा कि आप इतना सब कुछ किए हैं, धर्मशास्त्रों की रचना की है, लेकिन आप खुश नहीं दिखते हैं। तो व्यासदेव ने कहा कि गुरुदेव, आप ही मेरे हृदय में झाँक कर देखिए कि क्या कारण है कि मैं खुश नहीं हूँ। तो उन्होंने कहा कि तुमने भगवान की महिमा के बारे में पर्याप्त रूप से नहीं लिखा है, जीवों का जो असली धर्म है उसके बारे में तुमने ज़्यादा ज्ञान नहीं दिया है। संसार में कैसे सुखी रहें, संसार में फंसाने का मार्ग ज़्यादा बताया है, प्रवृत्ति मार्ग खूब बताया है, निवृत्ति मार्ग नहीं बताया है। भगवान से उनका संबंध कैसे स्थापित होगा, जीव असली में कैसे अपने स्वरूप में आएगा, उसके बारे में तुमने ज़्यादा लिखा नहीं है। तो इस तरह से तुम्हारे मन में संतुष्टि नहीं है। तो इसमें एक शिक्षा यह छिपी हुई है कि जब तक जीव भगवान की महिमा के बारे में, नाम के बारे में, या कहें कि भगवान के साथ अपने संबंध के बारे में पर्याप्त रूप से नहीं जान लेता है, वो संसार में कितना भी उसका ऊंचा पद हो, कितना भी ऐश्वर्य हो, कितना भी सुख हो, उसको संतुष्टि नहीं मिलेगी। इसका सीधा सा उदाहरण व्यासदेव स्वयं है। और व्यासदेव भगवान के साहित्यिक अवतार हैं। अवतार का मतलब समझते हैं ना, एम्पावर्ड पर्सनालिटी। उनको साहित्य को लिखने के लिए पूरी पावर दी गई है, कृपा दी गई है, जाओ पृथ्वी पर जीवों के उद्धार के लिए भगवान की ही वाणी को लिपिबद्ध किया है। तो एक बार नहीं, व्यासदेव ने कहा नहीं, मैंने लिखा तो बहुत कुछ है, सब कुछ दिया है, ऐसा दिया है। तो ऐसा समझ में आया कि नारद जी ने कहा नहीं, तुमने दिया है लेकिन बहुत कम कम दिया है, यहाँ वहाँ भगवान के बारे में पूरा शुद्ध वर्णन नहीं किया है सब जगह पे। तो यह बात ऐसे ही हो गई जैसे कोई व्यक्ति एक बार एक रेस्टोरेंट में गया तो वो कहता है कि मुझे क्या मेनू है लाओ, तो वो ला के दिया, तो बोलता है कि आ, अंगूर और लौकी की सब्जी है। <laughs> ऐसा बताया कुछ, अंगूर और लौकी की सब्जी है, मेनू में बताया। बोला कैसा है? बोला फिफ्टी फिफ्टी है। बोला फिफ्टी परसेंट अंगूर है, फिफ्टी परसेंट लौकी है। तो जब सब्जी उसके पास आई तो अंगूर तो छोटे छोटे होते हैं और लौकी बड़ी होती है, तो उसको देखने में लगा कि बोला इसमें तो एक एक है। बोला हाँ, लौकी की साइज में अंगूर तो एक लौकी है तो एक अंगूर है। <laughs> ऐसा समझो फिफ्टी फिफ्टी हुआ कि नहीं हुआ? <laughs> तो व्यासदेव ने आ, कहा कि हमने लिखा खूब है भगवान के बारे में, लेकिन वह बहुत कम है। ऐसा जैसे लौकी की सब्जी में एक अंगूर डाल दो, एक लौकी कटिंग करो और एक अंगूर डाल दो, तो हो गया ना फिफ्टी फिफ्टी, लेकिन वो पता नहीं चलेगा कहीं वो।
तो इस तरह से किया है। तो पूरे वैदिक साहित्य में व्यासदेव ने जो लिखा था उसमें भगवान के शुद्ध स्वरूप का वर्णन बहुत कम था, इसलिए वो स्वयं असंतुष्ट थे। तो वेदों में सारी चीज़ें संसार की सब मिलाकर दी गई हैं, तो उनको छानबीन करके आपने देखा इसमें लिखा है कि पूरक टीका होती है। पूरक अंग्रेजी में कहते हैं सप्लीमेंट्री, या समझो कि जैसे कोई मूल वस्तु है उसी का सरल रूप और दे दिया जाए, उसी को सिंप्लीफाई करके दूसरा दे दिया जाए, उसको पूरक कहते हैं। और दूसरी चीज़ है कि जब कोई कठिन चीज़ होती है उस पर जो मेन राइटर है, जो मेन ऑथर है, वही खुद सिंप्लीफाइड वर्जन थे, उसको भाष्य कहते हैं या टीका कहते हैं। तो वेदांत सूत्र जो हैं उनको सरल तरीके से व्यासदेव ने भागवत पुराण के रूप में दिया। तो वेदों का जो भी सार है, उपनिषदों का है, अन्य शास्त्रों में है, उन सबको छांट छांट करके, छांट छांट करके पूरा निकोड़ निचोड़ करके भागवत के रूप में दिया, जो जीवों के लिए असली काम में आएगा। तो यह भागवत पुराण इस तरह से भागवत इसका व्यासदेव कह रहे हैं कि वेदांत सूत्र का ही सहज, सहज को अंग्रेजी में कहते हैं नेचुरल है, बिल्कुल नेचुरल टीका है, तो वहीं से निकाल कर दिया गया है। अब आज के युग में यह इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, या किसी युग में इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? इसलिए कि कोई भी मनुष्य सारे वेदों को पढ़ नहीं सकता है और समझ नहीं सकता है। पढ़ भी लेगा, समझ भी लेगा, तो उसको पता नहीं चलेगा कि मेरे लिए इसमें क्या है। ज्ञान तो हो जाएगा उसको, लेकिन उसको वास्तविक चीज़ नहीं पता चल जाएगी। तो नारद जी ने कहा व्यासदेव कि तुम एक ऐसा काम करो कि सारी चीज़ों को सब जगह से लेकर लेकर के एक प्योर एकदम शुद्ध जीव के लिए जो आत्मा का धर्म है, जिसको आ, ऐसा कहा कि ब्रह्म विद्या कहा गया, जो आत्मा के अलावा कुछ है ही नहीं उसमें, शुद्ध प्योरली स्पिरिचुअल कंटेंट हो, उसको तुम प्रस्तुत करो। तो नारद जी की कृपा से व्यासदेव ने इस भागवत पुराण की कमेंट्री दिया। अब इस भागवत की महिमा के बारे में थोड़ा जरूर सुनना चाहिए। क्यों? क्योंकि जब भी कोई प्रोडक्ट लॉन्च किया जाता है तो उसका एडवर्टाइज खूब किया जाता है, आज भी किया जाता है, राइट? लोग एडवर्टाइज का ज़माना है आज बहुत ज़्यादा, तो एडवर्टाइज कोई नई चीज़ नहीं है। इसको अंग्रेजी में महात्म्य कहते हैं, सॉरी संस्कृत में इसको महात्म्य कहते हैं। अगर हम किसी वस्तु का महात्म्य नहीं जानते हैं तो उसके प्रति हमारे मन में आकर्षण पैदा नहीं होगा। आज भी घटिया से घटिया चीज़ का भी बहुत बढ़िया से बढ़िया तरीके से एडवर्टाइज किया जाता है। शराब का बोतल होती है ना, पैकिंग बहुत अच्छा होता है, राइट? तो लोग बोलते हैं पैकिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए, चाहे वस्तु कितनी भी खराब हो। आप देखते हैं कि शहरों में लोगों के दरवाजे पर लोग न्यूज़पेपर के अंदर कुछ न कुछ डाल देते हैं, पंफलेट, ज़बरदस्ती ऐसे ही कुछ भी। उसके पीछे कारण क्या है कि कोई भी पढ़ेगा तो कोई कॉल करेगा, सौ में से कोई कॉल करेगा, कुछ पता चलेगा, कुछ नया खोल दिया है, रेस्टोरेंट खोल दिया है, कुछ नया बार खोल दिया है, कुछ भी खोल दिया है। तो लोग एडवर्टाइज करने में पीछे नहीं हैं। तो व्यासदेव ने सोचा कि इस भागवत पुराण को मैं लिख तो रहा हूँ, पर इसका एडवर्टाइज और इसको आगे बढ़ाएगा कौन?
तो उन्होंने इस व्यास, पूरे भागवत का जो सार है, पूरा जो समरी है, उन्होंने अपने ही पुत्र सुखदेव गोस्वामी के हृदय में स्थापित कर दिया। तो गुरु जब प्रसन्न होता है अपनी कृपा से किसी के हृदय में, किसी मतलब निष्ठावान जीव के हृदय में पूरा ज्ञान ट्रांसमिट कर सकता है। यह शुद्ध परंपरा है। जैसे ब्रह्मा जी ने नारद को दिया है ज्ञान, और स्वयं ब्रह्मा को नारद ज्ञान किसने दिया? तेने ब्रह्म हृदय आदि कवय, भगवान ने। तो भगवान और भगवान के शुद्ध भक्त की यह क्षमता होती है कि वह किसी निष्ठावान जीव के हृदय में पूरा ज्ञान एज it is transplant कर सकता है। आज तक कोई ऐसा पिता नहीं है कि अपने बेटे को बोल दे कि तुम एमटेक हो जाओ, बस मैं तुम्हारे पर दृष्टि डाल देता हूँ। ऐसा नहीं है। कोचिंग करने के बाद भी फेल हो जाता है, इतनी मेहनत करने के बाद। ये तो दिव्य ज्ञान है। तेने ब्रह्म हृदय आदि गवय, फिर उसी तरह से ब्रह्मान, ब्रह्मा से नारद, फिर नारद से व्यासदेव, फिर व्यासदेव से सुखदेव गोस्वामी, और सुखदेव गोस्वामी से फिर सूत गोस्वामी, और सूत गोस्वामी से इस तरह से परंपरा आई है। तो इस तरह से स्पिरिचुअल नॉलेज ट्रांसमिट होता है एक पर्सन से दूसरी पर्सनालिटी तक। अब एक तो महिमा इसकी सुन लेते हैं, क्योंकि जब तक विज्ञापन के बारे में हम ठीक से नहीं जान लेते हैं, उस प्रोडक्ट के प्रति हमारे मन में इच्छा नहीं पैदा होती है, हम लें क्यों। तो जब आपने सुना है कि इस भागवत कथा को सुखदेव गोस्वामी ने परीक्षित महाराज को सात दिन तक सुनाया गंगा के तट पर, और सुनने के बाद परीक्षित महाराज सीधे कहाँ गए? भगवत धाम को प्राप्त हुए। यह बात जब ब्रह्मा जी को पता चली तो ब्रह्मा जी को बड़ा आश्चर्य हुआ कि सिर्फ भागवत सुनने से ही कोई राजा जीवन भर राजकाज में बिजी था, जीवन के अंतिम समय में सात दिन तक सुना और सीधा परम धाम को प्राप्त हुआ, अंतिम सदगति को प्राप्त हुआ, जो मनुष्य जीवन का परम लक्ष्य है। तो ब्रह्मा जी को आश्चर्य इसलिए हुआ कि ऐसा कैसे हो सकता है, बहुत सारे वेद हैं, बहुत सारे पुराण हैं, और योग है, तपस्या है, ब्रह्मचर्य है, बहुत सारा चीज़ें हैं, तो भागवत इतना भारी कैसे हो गया? तो उन्होंने एक तराजू पर दो पलड़े होते हैं, एक तरफ सारे ग्रंथों को रखा, योग के साधन रखे, और दूसरी तरफ क्या रखा? भागवत रखा। भागवत भारी पड़ जाता था। वैसे उन्होंने तराजू कोई बनाया नहीं, सिर्फ मन में ऐसा विचार किया और अन्य ऋषियों को बुला करके, तप लोक के, जन लोक के, सत्य लोक के बहुत सारे ऋषियों को बुलाया और बुलाकर कहा, देखो भागवत सब पे भारी है, यह भागवत की महिमा है। और एक महिमा और प्राप्त होती है कि जब परीक्षित महाराज को उस ब्राह्मण बालक के साप द्वारा सात दिन के अंदर मृत्यु की सूचना प्राप्त हो गई थी, तो देवताओं तक भी ये खबर पहुंची, अन्य लोकों में भी यह खबर पहुंच गई। तो देवताओं को भी भागवत कथा सुनने की इच्छा हुई उनके मन में। तो देवताओं के पास अमृत होता है, वो एक बॉटल में या कलश में लेकर के आए। उन्होंने कहा कि चल कर के सुखदेव गोस्वामी से कहेंगे कि आप ये अमृत पिला दीजिए परीक्षित को, सर्प काटेगा तो मरेगा नहीं, बच जाएगा, और बदले में हमें भागवत कथा सुना दीजिए। तो ऐसा प्लान किया देवताओं ने।
तो जब सुखदेव गोस्वामी के पास आए वो लोग मटके में अमृत लेकर के और कहा कि सुखदेव जी आप अमृत ले लीजिए और हमें कथा सुना दीजिए, तो सुखदेव को यह बात पसंद नहीं आई। <laughs> उन्होंने कहा कि तुम देवता हमेशा बनिए वाला काम करते हो, <laughs> कुछ लेना और कुछ देना। ये भागवत कोई वस्तु नहीं है कि एक वस्तु लेकर के दूसरी वस्तु ट्रेडिंग कर लिया जाए या वस्तु विनिमय कर लिया जाए, एक्सचेंज कर लिया जाए। यह भागवत अधिकार से ही प्राप्त होता है, जिसको सुनने का अधिकार है वही सुन सकता है। तुम ये मत समझो कि इसकी महिमा बता रहे हैं सुखदेव गोस्वामी, और ये स्कंद पुराण में लिखा हुआ है, भागवत के महात्म्य में लिखा हुआ है। तो सुखदेव गोस्वामी ने कहा कि एक काम करो, पहले तो इन देवताओं से कह दो कि यह सौदा मुझे मंजूर नहीं है और अपना अमृत लेकर के जैसे आए हो वैसे वापस चले जाएं। अगर ये नहीं अमृत लाए होते, वैसे खाली निष्ठापूर्वक बैठे होते तो मैं इनको अलाउ करता, सुन लो, लेकिन अब ये मोल भाव कर रहे हैं इसलिए ये अधिकारी नहीं है। हम समझ रहे हैं ना। तो भागवत सुनने का अधिकार के बारे में वहां लिखा है। फिर देवताओं को नहीं भी सुनने दिया, बोला कि आप लेके जाइए, क्षमा चाहते हैं। तो भागवत को सुनने का अधिकार उसी को है जिसके हृदय में ईश्वर के प्रति ईर्ष्या भाव नहीं है, द्वेष नहीं है। आगे इसमें लिखा है, प्रभुपाद जी लिखते हैं, संसार में प्रायः जितने कर्मी है इच्छा द्वेष समुत्थेन, वे इच्छा से और द्वेष से ही तो यहाँ पर हैं। भगवान से अलग होकर के सुख भोगने की इच्छा और यहाँ आकर के द्वेष, इन्हीं कारण से तो हम भौतिक जगत में हैं। लेकिन जिस भी जीव के हृदय में इच्छा द्वेष का रोग नहीं है वह भागवत सुनने का अधिकारी है। तो ऐसे कई जगह पर एडवर्टाइज किया गया है अन्य पुराणों में कि भागवत को सुनने का महात्म क्या है। ये ऐसा लिखा गया है कि भगवती वार्ताम सुराणाम दुर्लभम, यह जो भगवान की वार्ता है, भगवती वार्ता कहते हैं इसको, भगवान और भक्तों के बीच की बातचीत है, यह देवताओं के भी दुर्लभ है। परंतु भारतवर्ष में कुछ मायावादियों ने इसको तिरस्कार किया कि यह व्यास देव ने नहीं बल्कि किसी अन्य व्यक्ति ने लिखा है। तो श्रीपाद शंकराचार्य के जो खासतौर से अनुयायी हैं वे लोग ज़्यादा भागवत को महत्व नहीं देते हैं, परंतु बात ऐसी नहीं है। श्रीपाद शंकराचार्य जानते थे कि जो परम तत्व है वह नारायण है। फिर भी सुखदेव गोस्वामी ने जब इस ज्ञान को अपने पिता व्यासदेव से प्राप्त किया, तो ज्ञान प्राप्त करना एक चीज़ है, दूसरी चीज़ इसको अनुभूत किया। अनुभूत का समझते हैं, अंग्रेजी में इसको रियलाइजेशन बोलते हैं। उसको रियलाइज्ड किया और इसको और संस्कृत में कहें तो इसको आत्मसात किया, मतलब पूरी तरह से डाइजेस्ट कर गए उसको। भागवत के ज्ञान को जब पूरी तरह से आत्मसात कर लिया, अब उनको यह आदेश भी दिया था किन्होंने, व्यासदेव ने, कि मेरा पुत्र आगे चल करके इस भागवत परंपरा को आगे बढ़ाएगा। और जब गंगा के तट पर सुखदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज कथा सुना रहे थे तो अट्ठासी हजार, वहाँ पर भी बहुत सारे ऋषि आए थे दूसरी जगह से। तो सूत गोस्वामी को सुखदेव गोस्वामी ने आगे बुलाकर कहा था कि ध्यान से सुनो, आगे चलकर तुम्हें ये कथा नैमिषारण्य में भी सुनानी है।
तो सूत गोस्वामी को सुखदेव की कृपा है और साथ साथ उनके पिता व्यासदेव की भी कृपा है और इसके अलावा बलराम जी की कृपा है। बलराम जी आदि गुरु हैं, तो तीन तीन गुरुओं के कृपा पात्र हैं कौन? सूत गोस्वामी। और बिना गुरुओं की कृपा से इस भागवत का रियल सार किसी के हृदय में ट्रांसमिट किया ही नहीं जा सकता है। यह कोई साधारण चीज नहीं है। तो सुखदेव गोस्वामी आ, आ, सूत, सूत गोस्वामी आज के श्लोक में अपने गुरु सुखदेव गोस्वामी को प्रणाम कर रहे हैं। उसे पहले श्लोक, इसके पहले वाले श्लोक में भी किया हुआ है, दो दूसरे श्लोक में और तीसरे, तीसरा श्लोक है। तो मैं दूसरे श्लोक में भी पढ़ देता हूँ कि क्या उन्होंने प्रणाम किया, सुखदेव गोस्वामी के प्रति क्या भाव है उनका। तो श्री सूत गोस्वामी ने कहा कि मैं उन महामुनि सुखदेव गोस्वामी को सादर नमस्कार करता हूँ जो सबों के हृदय में प्रवेश करने में समर्थ हैं। अब प्रश्न उठता है कि सुखदेव गोस्वामी जो सूत गोस्वामी के गुरु हैं और व्यासदेव के पुत्र हैं, वे सबके हृदय में प्रवेश करने में कैसे समर्थ हैं? भगवान तो है नहीं, परमात्मा ही सबके हृदय में प्रवेश कर सकता है। तो यहाँ पर भाव यह है कि सुखदेव गोस्वामी अपने भागवत ज्ञान या भगवत महिमा के द्वारा सबके हृदय में प्रवेश कर सकते हैं, यह पॉइंट है। तो सुखदेव गोस्वामी ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने भागवत के सार तत्व को इस तरह से समझा है कि उनसे कोई भी व्यक्ति सुनेगा तो उसके हृदय में भगवान स्थापित हो ही जाएंगे। तो यह सूत गोस्वामी जानते हैं इस बात को और उसी बात को ध्यान में रख करके कह रहे हैं कि मेरे गुरु ऐसे हैं जिनको मैं नमस्कार करता हूं जो सबों के हृदय में प्रवेश करने में समर्थ हैं। और कुछ गुण देखिए, जब सुखदेव गोस्वामी का जन्म हुआ तो वे जन्म से ही विरक्त थे, माँ के गर्भ से ही मुक्त थे वो, और उनका कोई सांसारिक या शुद्धि संस्कार नहीं हुआ, यज्ञोपवीत कुछ नहीं हुआ, वे सीधा वन की ओर प्रस्थान कर गए। तो जब वन की ओर प्रस्थान कर गए तो उनके पिता व्यासदेव पीछे पीछे चिल्लाते रहे थे, पुत्र हे पुत्र हे पुत्र, विरह में व्याकुलता में चिल्ला रहे थे, रुको रुको। तो जब व्यासदेव ऐसा कह रहे थे तो पर्वतों में, कंदराओं में, वृक्षों ने भी वही प्रतिध्वनि किया, हे पुत्र हे पुत्र, जैसे समझो व्यासदेव को चिढ़ा रहे हैं। इसलिए कह रहे हैं कि अब ये आपका पुत्र नहीं है, आप बेकार इसके पीछे पड़े हुए हैं, ये तो मुक्त पुरुष है। तो इस तरह से इसमें आया है कि जब वे यज्ञोपवीत संस्कार अथवा उच्च जातियों द्वारा किए जाने वाले अनुष्ठानों को संपन्न किए बिना संन्यास ग्रहण करने चले गए तो उनके पिता व्यासदेव उनके वियोग के भय से आतुर होकर चिल्ला उठे, हे पुत्र। उस समय जो वैसी ही वियोग की भावना में लीन थे, केवल ऐसे वृक्षों ने शोकग्रस्त पिता के शब्दों का प्रतिध्वनि के रूप में उत्तर दिया। ये बड़ा सुंदर श्लोक है, इसको प्रणाम करते हैं अक्सर जिन्होंने यम प्रव्रजंतम अनुपेतम अपेत कृत्यम द्वैपायनो विरह कातर आजुहाव पुत्रेति तन्मयतया तरवोभिनेदु तम सर्वभूत हृदयम मुनिमानतो अस्मि।
तो अपने गुरु की योग्यता को जानना यह बहुत जरूरी है। जैसे हम लोग श्रील प्रभुपाद जी को हो सकता है कि साधारण व्यक्ति समझते हों, लेकिन एक गुरु को साधारण व्यक्ति समझना एक अपराध है, तीसरा अपराध है, राइट। लगता है कि हमारे जैसे ही हैं श्रील प्रभुपाद, एक हाड़ मांस का शरीर है, जन्म हुआ, शिक्षा हुई, संन्यास लिया, यहाँ गए वहाँ गए, पर ऐसी बात नहीं है। श्रील शुकदेव गोस्वामी की परंपरा में आने वाला व्यक्ति साधारण नहीं हो सकता है, जो अपनी कथा के द्वारा, अपने अनुभूत रियलाइज्ड नॉलेज के द्वारा किसी के भी हृदय में प्रवेश कर सकता है, वह श्रील प्रभुपाद जी और शुकदेव गोस्वामी कोई अंतर नहीं है। हमें ऐसा समझना चाहिए। जब इस भाव से हम गुरु की वाणी को सुनेंगे ना, तब हमारे हृदय में वह ट्रांसमिशन हो जाएगा, वह भगवान की वाणी स्थापित हो जाएगी। और जब कोई भी व्यक्ति संन्यास लेकर के संसार का त्याग करता है तो उसके पीछे जो संबंधित लोग होते हैं उनको बहुत विरह होता है। जैसे व्यासदेव को विरह हो रहा है और व्यासदेव पुत्र पुत्र चिल्ला रहे हैं, लेकिन उस जंगल में जैसे चिल्ला रहे थे वैसे आवाज वापस आ रही थी, तो वृक्ष भी दुखी थे या विरह के भाव में सब बोल रहे थे। तो आज के इस श्लोक में, दूसरे तीसरे श्लोक में भी यह स्व अनुभावम, जिन्होंने अपने अनुभव से, शुकदेव गोस्वामी के प्रति बोल रहे हैं सूत गोस्वामी कि जिन्होंने अपने अनुभव से अखिल श्रुति सारमेकम, अखिल मतलब संपूर्ण, श्रुति मतलब वेद, सभी वेदों के सार को जान लिया है। फिर अध्यात्म दीपम, और कैसे है वे? अध्यात्म के प्रकाश हैं, अध्यात्म के दीप हैं। अध्यात्म दीप क्यों कहा शुकदेव गोस्वामी को? सुखदेव, सूत गोस्वामी अपने गुरु को क्यों कह रहे अध्यात्म दीप? अगले शब्द करें अति तितीर्षताम, जो लोग इस संसार में कष्ट भोग रहे हैं या जो इस भवसागर से निकलने की इच्छा कर रहे हैं, उनके लिए क्या है वो? अध्यात्म दीप हैं। और फिर लिखा तमो अंधम, यह संसार अज्ञानता के अंधकार, अंधकार से निकलने के लिए प्रकाश चाहिए कि नहीं चाहिए? तो यह भौतिक संसार तमो अंधम है, और इस तमो अंधम में जो जीव यहाँ से निकलने की व्याकुलता में है, तड़प रहे हैं, जिनको सच में निकलने की इच्छा है या भवसागर को पार करने की इच्छा है, उनको लेके कहा अति तितीर्षताम। ये संस्कृत शब्द है, पिछले बार भी शायद मैंने बताया था कि जब व्यक्ति गर्मी के महीने में प्यास से व्याकुल होता है, उसे तुरंत पानी चाहिए, कुछ तरास लगती है ना, तरास, उसी से तितीर्षताम आया है। तो उसको तुरंत एक प्यास की व्याकुलता सताती है। इस भौतिक जगत में जीव अगर इस संसार से निकलने के लिए व्याकुल है तो उसके लिए अध्यात्म दीपम है। अध्यात्म दीपम का मतलब मार्ग बताने वाले हैं कौन? शुकदेव गोस्वामी। और ये शुकदेव गोस्वामी कैसे हैं? यह स्व अनुभावम, जिन्होंने अपने अनुभव से व्यासदेव की कृपा से इस ज्ञान को आत्मसात किया है। अखिल श्रुति सारमेकम। फिर तमो अंधम कर समझते जैसे कुआँ है और कुएँ में पानी नहीं हो और अंधकार भी हो, ऐसे कुएँ में अगर कोई आदमी गिरेगा हाथ पैर टूटेगा कि बचेगा? हम आप लोग इस तमो अंधम में फेंक दिए गए हैं, यहाँ पर पानी भी नहीं है और लाइट भी नहीं है। आप बोलेंगे प्रभु पानी तो है, लाइट तो है सब जगह, दिक्कत कहाँ है? लेकिन भागवत इसकी वर्णन कुछ और कर रहा है। तमो अंधम अति तितिक्षताम, बहुत गहरा शब्द है, लंबी व्याख्या की जा सकती है इस पर। फिर आगे बढ़ते हैं। संसारिणाम, जो संसारी लोग हैं, संसारी लोगों के लिए यहाँ पर क्या लिखा है? भौतिकतावादी मनुष्यों का। वैसे प्रभुपाद जी यहाँ अनुवाद में लिखा था निपट भौतिकतावादी। निपट का मतलब समझते हैं ना, क्या कोई अंग्रेजी में बता सकता है इसका अर्थ क्या है? निपट का मतलब प्योर, प्योर संसारी, जिसको जीवन का लक्ष्य केवल भोग, भोग करना है बस, एकदम खाटी भौतिकतावादी, ऐसा समझो ना, बोलते हैं ना कि एकदम शुद्ध शुद्ध, बोलते हैं ना खाटी विचारधारा वाला।
संसार में
ऐसे लोगों के लिए, ऐसे संसारियों के ऊपर क्या किया? करुणयाह, करुणा किया। और प्रभुपाद जी करुणा को लिख रहे हैं अहेतु की कृपा। अहेतु की कृपा का मतलब समझते हैं बिना किसी कारण के कृपा कर देना। हेतु मतलब होता है कारण, बिना कोई रीजन होना चाहिए, कोई पर्पज होना चाहिए। लेकिन सुखदेव गोस्वामी ने संसार के जीवों पर बिना किसी कारण के ही कृपा किया, जैसे व्यासदेव ने किया, जैसे नारद जी ने किया, जैसे भगवान ने किया। तो यह परंपरा है, जैसे प्रभुपाद जी ने किया, अहेतु की अप्रतिहता। ये भक्ति का मार्ग में, भक्ति में जो भी शर्त होती है वो अप्रति अहेतु की होती है। चैतन्य महाप्रभु की कृपा अहेतु की है। तो संसारियों के ऊपर कृपा करके, वैसे अंग्रेजी में, संस्कृत में उसको कहते हैं अनुकंपा। कंपा का मतलब समझते हैं कंपन, कंपन होता है ना अंग्रेजी में, उसका कहते हैं। बार बार मुझे अंग्रेजी में पता है, आज जमाना ऐसा आ गया कि हिंदी को अंग्रेजी में समझाना पड़ता है। <laughs> आप समझिए, कंपन का मतलब होता है वाइब्रेशन, कंपन। किसी के दुख को, किसी के दुख को देख करके आपके हृदय में कंपन हो जाए, इसको अनुकंपा कहते हैं। हमें आप से कोई ऐसा है क्या, किसी के दुख को देख करके हमारे हृदय में थोड़ा फीलिंग भी आ जाए तो बड़ी बात है। कंपित होना, वाइब्रेट हो जाना तो बहुत बड़ी बात है। लेकिन शुद्ध भक्त ऐसे ही होते हैं, ये प्रभुपाद जी लोग ऐसे ही हैं, उस कैटेगरी के लोग हैं, सुखदेव गोस्वामी कैटेगरी के हैं। संसारिणाम करुणयामह, संसारियों के ऊपर करुणा दृष्टि करके पुराण गुह्यम, गुह्यम का मतलब होता है बहुत छिपी हुई चीज, पुराणों में बहुत छिपी, बहुत डीप है, उसको निकाल करके संसार के लोगों को, भौतिकतावादियों को यह अध्यात्म दीप का काम किया। अतितितीर्षताम तमो अंधम। फिर कह रहे हैं अंतिम लाइन में सूत गोस्वामी कह रहे हैं कि तम, उनको, व्यास सूनुम, व्यासदेव के पुत्र को, जो नमस्कार करता हूँ। व्यास सूनुम, व्यासदेव के पुत्र को उपयामी, नमस्कार करता हूँ। वैसे उपयामी का मतलब होता है निकट जाना। सिर्फ नमस्कार ही नहीं कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि मैं निकटता से सानिध्य लेना चाहता हूं उनका। तो यह आध्यात्मिक संबंध की बात है। तो जब तक जीव गुरु से या साधक अपने आध्यात्मिक गुरु से निकटता का अनुभव नहीं करता है, निकटता पूर्वक सरेंडर नहीं करता है, तब तक ज्ञान ट्रांसफर ही नहीं होगा। सेम अर्जुन ने किया है, कहा है कि प्रभु शिष्यस्ते हम त्वाम साधिमाम प्रपन्नम विमूढ़ चेता, मेरी जो चेतना है, मेरी बुद्धि है, अब वो फंस गई है, अब यहाँ से निकल नहीं पा रही है। ठीक वही हालत इस संसारियों के भी है, जब वो अपने उपाय से तो निकल ही नहीं सकता है। आगे प्रभुपाद जी तात्पर्य में लिख रहे हैं कि हम इस संसार में सुखी होने की योजना बनाते हैं, राइट। पहले ही लाइन में लिख दिया है क्या, शायद दूसरे लिए, कि इस बात पर तर्क करना या बहस करना बिल्कुल बेकार की बात है, निरर्थक है कि संसार में कोई जीव सुखी हो सकता है, कोई भौतिकतावादी व्यक्ति सुखी हो सकता है, इस पर डिस्कस करना ही बेकार है। क्यों? क्योंकि आगे लिख रहे हैं प्रभुपाद जी, कोई भी भौतिकतावादी जीव, ध्यान रखिए भौतिकतावादी का मतलब समझिए कि जिसके मन में यह इच्छा है कि वह इस संसार में इन किन प्रकार कोई योजना बनाकर के सुखी रहेगा, इसको कहते हैं भौतिकतावादी, अंग्रेजी में इसको मटेरियलिस्ट कहते हैं। तो कह रहे हैं कि चाहे वह महान ब्रह्मा क्यों हो, ब्रह्मा के लिए महान शब्द लगाया है, ग्रेट ब्रह्मा क्यों न हो, या क्षुद्र चींटी, सुखी नहीं रह सकता है। चींटी भी अपनी सिटी बसाती है, वो भी उनका भी अपना एम्पायर है। उसी तरह से ब्रह्म तमाम लोग अपने अपने हिसाब से योजना बनाते हैं। प्रत्येक व्यक्ति सुख की अस्थायी योजना बनाता है, किंतु वह प्रकृति के नियमों से परास्त हो जाता है। तो भौतिकतावादी कौन है, हमें समझना चाहिए कि मैं ही पक्का भौतिकतावादी हूं। यह बहुत पर्सनल है भागवतम, और हमें समझना चाहिए कि इन भौतिकतावादियों के लिए संसारी नाम करुणया मह पुराण गुह्यम, पुराण इतना गोपनीय है, आप उसका सही अर्थ समझ नहीं पाएंगे। तो तम व्यास सोनुम, उन व्यासदेव के पुत्र की मैं शरण लेता हूं जो मेरे गुरु भी हैं और मुनि नाम, इन मुनियों के भी गुरु हैं। किनके? अट्ठासी हजार ऋषियों के भी गुरु हैं। तो यह मुनि नाम लिखा बहुवचन में, मेरे तो गुरु हैं पर्सनल, और साथ साथ इन मुनियों के भी गुरु हैं। जैसे प्रभुपाद जी को जगत गुरु क्यों कहा जाता है? वे अपने शिष्यों के लिए तो गुरु हैं, लेकिन संसार के लिए भी वह गुरु ही है। यह उनकी भूमिका है, कृष्ण कृपा के साक्षात मूर्ति हैं। तो जब तक कोई आध्यात्मिक संबंध में एक दिव्य ज्ञान से पूर्ण और अनुभूत व्यक्ति के सानिध्य में संपर्क नहीं करता है, तब तक संसार का भय और इस भव सागर को पार करने के लिए, तमो अंधम के लिए दीप मिलेगा ही नहीं उसको, टॉर्च लाइट उसको मिल ही नहीं सकती, अध्यात्म दीप हो ही नहीं सकता है। तो यह भागवत पुराण हमारे लिए अध्यात्म दीप का काम करता है। इसकी शरण लेने मात्र से, इसमें लिखा है जगह कि खाली किसी के मन में इच्छा आ जाए कि मुझे संसार में अच्छा नहीं लगता, अब, अब निकलना है, खाली इच्छा मात्र से ही भगवान उसकी हेल्प कर देते हैं। लेकिन दिक्कत कहाँ है, कितने के मन में इच्छा ही नहीं होती है। प्रभु I am okay, चलता है, चल रहा है, चल जाएगा, है ना। यह भाव जब तक रहेगा तब तक तो किसी अध्यात्म दीप का कोई सहायता नहीं कर पाएगा। खाली हमारे मन में इच्छा मात्र हो जाए कि बस यह संसार तो सच में दुखालय है, भगवान ने गलत नहीं लिखा है, खाली इतनी फीलिंग भर हो जाए हमको, वह मुक्ति का पात्र हो जाएगा। ब्रह्म जिज्ञासा के निकट आ ही जाएगा। था तो ब्रह्म जिज्ञासा प्रारंभ हो ही गई उसकी। और ऐसे कितने लोग हैं, आप गिन लो आप, है ना। दिन बीता, महीना बीता, साल बीता, जिंदगी के कितने साल कट गए, कितना केक काट के खराब कर दिया, लेकिन उसके मन में ब्रह्म जिज्ञासा नहीं आई कि भाई जानना क्या है कि अथा तो सत्य क्या है, राइट। ये तो हम आप पता नहीं किस पुण्य के भागी हैं कि ये मिल गया है, कहाँ से मिला पता नहीं है। अहेतु की कृपा है, करुणयाम संसारिणाम। हम आप किसी संसारी से कम नहीं थे और आज भी लगभग उतने ही हैं। थोड़ा सा फर्क पड़ा है कि हमारे मन में कुछ जिज्ञासा जगी है कि परम सत्य कुछ और है, भगवान हमारे परम हितैषी हैं, उनकी सेवा करना हमारा धर्म है। हाँ, अहेतु की अप्रतिहता, यह हमारा धर्म है। तो सूत गोस्वामी भूमिका के रूप में पूरे वेदों का सार प्रस्तुत कर रहे हैं आज के श्लोक में। और एक बात और समझ लीजिए, जीव के हृदय में भगवत धाम जाने की इच्छा क्यों नहीं प्रकट होती है? एक बार नारद जी कथा बताते थे कि नारद जी भगवान से मिले तो कहा कि प्रभु आप इतनी हेल्प करना चाहते हैं जीवों की, फिर भी लोग आपके धाम में आने के लिए रेडी क्यों नहीं है, आना क्यों नहीं चाहते हैं? आपने इतना सारा ऑफर दे रखा है, इतना सारा फैसिलिटी दे रखी है, जीव के मन में इच्छा क्यों नहीं होती कि इस जंजाल से, इस झंझट से मुक्त होकर के आपके पास आ जाए? तो भगवान ने कहा, नारद, जितना मैं जानता हूं इस भौतिक जगत के बारे में उतना तुम भी जानते हो। एक बार एक ट्राई करो। मैं अपनी तरफ से जितना कृपालु हूं, जितना दयालु हूं, मेरे से ज़्यादा तुम हो। तुम तो घूम घूम करके मेरा प्रचार करते रहते हो। तो एक एक्सपेरिमेंट करो, एक प्रयोग करके देखते हैं कि जीव क्यों नहीं आना चाहता है। ध्यान सुनिए, यह कथा हमारे ऊपर बिल्कुल फिट होगी और तब हमें पता चलेगा कि प्रभुपाद जी ने हमें कहाँ से उठाकर कहाँ ला के रख दिया है। एक ब्राह्मण था, वेदों का पक्का पालन करने वाला, शास्त्रों में विश्वास करने वाला, भगवान में आस्था रखने वाला। तो नारद जी ने कहा कि भाई अब तो आप एक काम करो, अपनी जिम्मेदारी पुत्रों को सौंप करके भगवत धाम चलने की तैयारी करो। तो उस ब्राह्मण ने उत्तर दिया कि हे देवर्षि, आप तो जानते हैं बच्चे अभी छोटे-छोटे हैं, थोड़ा और बड़े हो जाएं, इनको जिम्मेदारी मिल, जैसे ही होश संभाल लेंगे हम चलने के लिए तैयार हैं, हमें पता है कि हमें जाना है। दिन बीता, ऐसे हुआ, थोड़ा पुत्रों की आसक्ति में, परिवार की आसक्ति में शरीर छूट गया। वापस उसी परिवार में दुर्भाग्यवश कुत्ते के रूप में जन्म हुआ।
और दरवाजे पर और आसपास रखवाली करने का काम, फ्री वॉचमैन। आसक्ति अभी नहीं गई है। नारद जी तो दिव्य दृष्टि रखने वाले संत हैं। फिर वापस आए, नारायण नारायण करते, भ्रमण करते, बोले भाई अब तो चलो, मैं आपको इसी शरीर में भी मुक्त करा सकता हूँ। तो फिर उसने अपनी भाषा में उत्तर दिया कि बहुत लापरवाह है, दरवाज़ा खुला रखते हैं, कोई आ गया तो कुछ हो गया। <laughs> मुझे, मुझे अभी भी इनकी चिंता है, क्या करूँ, ये थोड़ा सा और कुछ होश संभालने जैसे हो जाए, फिर हम तो चलने के लिए तैयार हैं बिल्कुल। फाइनली हुआ क्या, उस कुत्ते का भी शरीर छूटा। तीसरा जन्म गटर में कीड़े के रूप में मिला। नारद जी फिर वापस आए, बोले अब तो निकलो यहाँ से, अब तो निकलो। हाथ डाल करके उसको निकाला, उस कीचड़ से बाहर निकाला, और जैसे ही बाहर निकाला वापस फिर उसी गटर में। कीड़े को देखा ना आपने, बाहर निकालो वापस वहीं जाता है, बाहर नहीं टिकना चाहता। क्यों? वहां पर सोचता है मेरी फैमिली है उधर गटर में, संभालना है ना उनको। सोचिए यह अज्ञानता हृदय में कितनी गहराई से बैठी हुई है, इतना आसान नहीं है। फिर नारद मुनि ने जबरदस्ती कहा कि अब तो जाना ही पड़ेगा। कमंडल से लेकर के जल छिड़का या मंत्र पढ़ा, शरीर त्याग करके अपने दिव्य स्वरूप में आया और भगवत धाम को प्राप्त हुआ। भगवान देखकर हंस रहे थे, उधर से मुस्कुरा रहे थे, देखा नारद कितनी कोशिश करनी पड़ती है एक जीव को बाहर निकालने के लिए। क्या हम लोगों की हालत ऐसी नहीं है? बिल्कुल ऐसी ही है। खींच खींच करके बाहर लाया जाता है, फिर हम वापस वहीं पर निकल जाते हैं। क्या हम लोगों को जैसे एक गटर बहता हो, प्रभुपाद ने पकड़कर उठाया नहीं हम लोगों को? बिल्कुल उठाया है। कोई न कोई भक्त हमारी सहायता किया है, नहीं तो हम उससे कम नहीं है, हम वापस वहीं जाने वाले हैं, हमारी ब्लड में है, हमारी प्रवृत्ति है। तो भगवत धाम जाने के लिए जीव के मन में इच्छा केवल भक्तों के संग में ही प्रकट हो सकती है। इसलिए भागवत के माध्यम से स्वयं व्यासदेव ने, सुखदेव गोस्वामी ने, प्रभुपाद जी ने एक शुद्ध भक्तों का संग का प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराया हमको। नित्यम भागवत सेवया, यह काम और क्रोध का जो रजोगुण और तमोगुण है सब समाप्त हो जाएगा। जब तक रजो और तमो समाप्त नहीं होता, तमो अंधम, इसने कितना सटीक वर्ड लिखा है, हाँ, अति तितीर्षताम तमो अंधम, अंधकार कुएं में गिरे हुए हैं। तमो अंधम कई जगह प्रयोग किया गया है इसका। अब एक लास्ट चर्चा है कर देते हैं कि हमें निराश होने की आवश्यकता नहीं है। भगवान को प्राप्त करने के कई उपाय बताए गए हैं भागवत पुराण में। एक जगह देवताओं ने भगवान की स्तुति किया। कब? जब समुद्र मंथन के प्रारंभ में ही भगवान को प्रकट होने के लिए ब्रह्मा जी के लीडरशिप में, नेतृत्व में कभी प्रार्थना करते थे, ब्रह्मा जी हमेशा आगे ही रहते हैं क्योंकि हेड हैं।
देवताओं ने प्रार्थना किया कि प्रभु आपको इस संसार में पाने के कई उपाय हैं, विद्वानों ने कई सारे तरीके बताए हैं। तो उन उपायों में से एक उपाय मैं बता देता हूं आपको। विद्वान कुछ उदाहरण दे रहे हैं वहां पे, देवता लोग कह रहे हैं कि जैसे काठ, काष्ठ, लकड़ी को काष्ठ कहते हैं, काष्ठ में अग्नि छिपी होती है, इसको उपाय द्वारा अग्नि प्रकट की जा सकती है, की जा सकती नहीं की जा सकती? और यहाँ पर अग्नि है ये भी पता है, लेकिन छिपी हुई है। भगवान ने अग्नि को क्यों छिपा के रखा पता है? अग्नि यहाँ भी है, इस काठ में भी है, हमारे शरीर में भी है, लेकिन इतने हिसाब से उसको रखा है, अगर यहाँ वहाँ छोड़ दे सब जगह आग लग जाएगी। तो ये भगवान की व्यवस्था है। अग्नि डेंजरस एलिमेंट है, लेकिन जहाँ उसकी जितनी जरूरत है उतनी ही जरूरत है, जितना प्रकट किया उतना नहीं तो कहीं अग्निकांड हो जाएगा और झुलस जाएंगे लोग, समझे? तो अग्नि इस काष्ठ में है, लेकिन उपाय के द्वारा इसको प्रकट किया जा सकता है, भोजन भी बनाया जा सकता है और किसी का घर भी जलाया जा सकता है। उपयोग के ऊपर निर्भर करता है सावधानीपूर्वक। तो वहाँ लिखा है ए, एधांसी काष्ठम, भागवत में आता है अष्टम स्कंध में। और लिखा है कि जैसे गाय से लोग, बुद्धिमान लोग अमृत प्राप्त कर लेते हैं। आपने देखा दिया सलाई मैच बॉक्स होता है ना, उसके मसाले वाले भाग को अगर रगड़ेंगे तो अग्नि प्रकट हो जाएगी। और मान लो किसी मूर्ख को यह ज्ञान न हो कि इसको इधर से रगड़ना है तो उल्टा रगड़े तो पूरे रगड़ते रह जाए, अग्नि कभी नहीं प्रकट होगी, राइट? अग्नि है उसमें। और खाली किसी को यह कह दिया जाए कि इस छोटे से मैच बॉक्स में, माचिस के डिब्बे में पूरे विश्व को जलाने की क्षमता है, है कि नहीं है? ये कोई विश्वास नहीं करेगा, लेकिन विद्वान लोग जानते हैं है, और उसको उपाय के द्वारा प्रकट किया जा सकता है। जैसे अमृतम गौसु, गायों से अमृत प्रकट हो सकता है। दूध को और दही को, गाय को, घी को अमृत कहा गया है शास्त्रों में। जो लोग जानते हैं कि गाय से कैसे दूध निकाला जाता है, पहले ऋतुमती होगी, बच्चा देगी, फिर दूध निकाला जाएगा, फिर दूध से दही बनाई जा सकती है, उसके बाद फिर घी निकाला जा सकता है, यह उपाय है इसका। लेकिन जिसको यह विधि का ज्ञान नहीं हो, खाली राक्षस की तरह उसका पेट काट दे, दूध निकलेगा नहीं निकलेगा। जिसको अकल नहीं है और सोचे गाय के शरीर कहीं से भी दूध घी प्रकट कर लेंगे, हो सकता है? नहीं हो सकता है। उद्यमेन अंबु, जैसे पृथ्वी के नीचे, अंबु मतलब जल, पृथ्वी के नीचे जल है और जल को हम उद्यम के द्वारा प्रकट करते हैं, बोरिंग करके दसवें माल पर ले जाते हैं, नहाते हैं, कपड़ा धोते हैं, सब्जी बनाते हैं। यह बुद्धिमानी के द्वारा। तो बुद्धिमान व्यक्ति उपाय जानते हैं कैसे प्रकट होता है। जैसे कह रहे हैं कि भूमि अन्नम, भूमि से अन्न प्रकट होता है। सारे अन्न, आलू, गेहूं, टमाटर, सरसों सब भूमि में छिपा हुआ है, लेकिन उसको प्रकट करने की विधि जिसको पता है वो प्रकट कर सकता है। उसी तरह से देवता कई बार उदाहरण देते हैं कि प्रभु आपको पाने का भी एक उपाय तो है, लेकिन जिसको पता है वह आपको पा सकता है। अब कलयुग में क्या उपाय है पाने का? हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम राम।
ध्यान रखिएगा, भागवत में एक जगह लिखा है कि हरे कृष्ण मंत्र वही जपेगा जो बुद्धिमान है। सुमेधसः, जिसकी मेधा सुंदर है, जिसकी बुद्धि अच्छी तरह से है, जिसके दिमाग में गोबर भरा है, वो हरे कृष्ण मंत्र को समझ नहीं पाएगा। प्रभुपाद जी कहते हैं डल माइंड लोग they can not understand Hare Krishna mantra. यह भागवत में लिखा है। तो हरे कृष्ण मंत्र को समझना, उसको पहचानना और उस पर विश्वास करना, उसको अभ्यास करना किसका काम है? बुद्धिमानों का काम है। वह श्लोक कैसे है? सुमेध संबल। हाँ, भागवत के ग्यारहवें स्कंध में आता है। युग धर्म का वर्णन करते समय महाराज निमि के दरबार में करभाजन ऋषि ने कहा है कि क्या है श्लोक? यजंत ही सुमेध, पूरा श्लोक कैसे है? कृष्ण वर्णम तुषा कृष्णम सांगोपांगास्त्र पार्षदम यज्ञ यज्ञ यजंत ही सुमेधस, यज्ञ संकीर्तन प्राय यजंत ही सुमेधस। यह ग्यारहवें स्कंद में आता है। महाराज निमि के दरबार में नौ ऋषियों का आगमन होता है, उसमें सबसे लास्ट वाले ऋषि थे करभाजन ऋषि। उनसे पूछा कि युग धर्म बताइए, तो उन्होंने बताया कि सतयुग में कृत्य ध्याय तो विष्णु त्रेता या मजतो मखय द्वापरे परिचर्याराम कलो तद हर कीर्तन, यह बताया। और यह भी बताया कि कलयुग में भगवान की पूजा कैसे की जाएगी। वही हरि जो सतयुग में ध्यान यज्ञ ध्यान से, त्रेता में यज्ञ से, द्वापर में त्रेता में ध्यान से, द्वापर में यज्ञ से, और कलयुग में उसी साक्षात भगवान की पूजा कैसे करेंगे लोग? हर कीर्तन के द्वारा। और यह भी बताया कि यज्ञ संकीर्तन प्राय, प्राय मतलब ऑलमोस्ट 99% जो यज्ञ होगा हरिनाम के रूप में होगा। और यजंती मतलब पूजे जाते हैं, कौन? यजंती ही, ही मतलब निश्चित रूप से डेफिनेटली कोई दूसरा रास्ता नहीं है। सुमेधसः, जिनकी मेधा बड़ी सुंदर है। सुंदर का मतलब जो आध्यात्मिक विषयों को जानते हैं। हमारी आपकी मेधा सुंदर थी नहीं, लेकिन प्रभुपाद ने सुंदरता दी उसको। हम समझ गए कि इसके अलावा कोई दूसरा उपाय नहीं है। इसको निष्ठा बोलते हैं। तो हरे कृष्ण मंत्र में हमारी निष्ठा होगी तो इन गुरुओं की कृपा से, मुनियों की कृपा से और पूरी परंपरा की कृपा से, फाइनली प्रभुपाद जी की कृपा से कोई भी जीव इस तमो अंधम से बाहर निकल जाएगा। लेकिन एक शर्त क्या रखा है? अतितीर्षता। उसको निकलने की छटपटाहट होनी चाहिए, व्याकुलता होनी चाहिए। जरा सा भी नहीं लगना चाहिए कि प्रभु इधर थोड़ा देर सेटल करेंगे ना, कुछ तो एडजस्टमेंट होगा, कुछ तो उपाय करेंगे। नहीं, यहाँ लिख दिया है प्रभुपाद जी, तात्पर्य में लिख रहे हैं कि कोई भी भौतिकतावादी योजना बना ले, ध्वस्त होकर रहेगी। सुखी बनाने की योजना सफल होगी ही नहीं। वो ब्रह्मा से लेकर चींटी तक का प्लान दे दिया है। तो हम क्यों अपना दिमाग ज्यादा लगाएं? भगवान का कोई शुद्ध प्रतिनिधि बता रहा है कि अपनी योजना मत बनाओ सुखी होने के लिए, तुम्हारे सुखी होने का जो योजना है वो मेरे पास है, इसको तुम स्वीकार कर लो, बस खत्म। बस पूरी लड़ाई यहीं पर आकर टिक गई है कि भगवान की सरेंडर करें या खुद अपना कुछ प्लान रखें साइड में। इसलिए जीव फंसा हुआ है, सरेंडर नहीं कर पा रहा है। जैसे आपने सुना कथा में नारद जी तीन जन्मों की कथा बता दिया। मनुष्य जन्म से पशु योनि में आया, पशु योनि से कीट की योनि में गया, लेकिन फिर भी आसक्ति जा नहीं रही है।
यह जाएगी लेकिन शुद्ध भक्तों की कृपा से ही जाएगी। हम अपने प्रयास से जाना चाहें तो कब के चले गए होते, पहले जन्म चले गए होते ना, हाँ? लेकिन अपने प्रयास से हम नहीं जा सकते हैं। तो आज बहुत शुभ दिन है, कार्तिक महीना प्रारंभ हो रहा है, इसमें भी ऐसी कथा मिलती है। यशोदा मैया कृष्ण को बांधना चाहती थी लेकिन बधे नहीं हो। भगवान ने जब तक कृपा नहीं किया तब तक नहीं बधे हो। तो साधक का प्रयास और भगवान की कृपा, यह दोनों जब होगा तब असली फल आएगा, भक्ति का रस आएगा। प्रयास हमारी तरफ से होना चाहिए, कृपा भगवान और गुरु की ओर से होनी चाहिए। भगवान ने कहा बहुत परेशान हो गए, कब से भाग रहे हैं, अब बच जाते हैं, नहीं तो जाते तो भाग, भगवान कौन पकड़ सकता है, कितना भी भागो तो। लेकिन देखा कि मेरी माँ तो है लेकिन साथ साथ मेरी भक्त भी है। तो दामोदर लीला में हम ये समझते हैं कि हमारे तरफ से प्रयास में कमी नहीं होनी चाहिए। भगवान प्रेम के बंधन में जरूर ही बंधते हैं, लेकिन प्रेम पूर्वक प्रयास करना है, उग्र प्रयास नहीं करना है कि मैं तो पकड़ के ही रहूँगा। <laughs> भगवान फिर और बड़ी चैलेंज दे देंगे, तब नहीं फेल हो जाओगे तब। बस विनम्रता पूर्वक प्रयास करते रहिए। हरे कृष्णा। श्रील प्रभुपाद की, श्री दामोदर की।